हलो फ्रेंग्स, डेली हे टिप्स में आपका स्वागत है दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी मुनक्का खानी के फायदे क्या है जी हाँ मुनक्का यानि कि ड्राइ ग्रेप्स तो अंगूर को सुखा कर बिनाये जाते हैं जी हाँ मुनक्का दो प्रकार का होता है एक तो लाल और दूसरा काला मुनक्का का इस्तेमाल बहुत तरहा के घरेलू पचारों में किया जाता है मुनक्का खाने से खून बढ़ता है साथ इसको खाने से वायू, पित, कफ, दोश दूर हो जाते हैं ये खाने में जितनी स्वाधिश होती हैं, उतनी सेहत के लिए भी बड़े काम की चीज है। साथ ये हमारे शरीर की रोख प्रतीरोदक शंता यान की इम्म्यूनिटी पावर बढ़ाने का काम करती हैं। जी हाँ, साथ इसमें फाइबर के गुन अधिक पाय जाते हैं। इसलिए छोटी मोटी स्वाध की समस्याओं के लिए ये घरेलूप चार का काम करता है। तो चलिए जानते हैं मुनक का खाने के फायदे क्या है। अगर आप हमारे चानल पे न्यू है तो इस चानल को सब्सक्राइब कर लीचे और साथी बेल आइकॉन को भी प्रस कर दीचे ताकि आपको हमारी सभी लेटेस वीडियो की अपडेट्स मिल सकें। दोस्तों अगर आप सूखी खांसी से प्रेशान है तो ऐसे में आप चार से पांच मुनक के लेकर उसके बीच निकाली छे, अभी से तवे पर भूई ली छे और फिर इसमें काली मिर्च का चूर न मिलाकर ने कुछ देर तक चूस कर छपा ली छे। जी हाँ, इस उपाई को दो से तीन दिन तक करने से आपकी सूखी खांसी में काफी आरा मिल जाएगा। और हाँ फ्रेंग्स, जिन लोगों का सर्दी जुखाम पुराना हो, उन्हें मुनक का दूद एक हफ़ते तक पीना चाहिए। इससे सर्दी जुखाम कम हो जाएगा। और हाँ, जिन महिलाओं के शरीर में खून की कमी है, उनके लिए मुनक का बहुत ही फैदिमन है, क्यूंकि दोस्तों मुनक के में आईरन बहुत होता है। जिहां, और मुनक का खाने से शरीर में हीमो ग्लोबिंग की मातरा बढ़ती है। जिहां, इसके लिए रात को सोते समय करीब 10-12 मुनक के को पानी में अच्छी तरहा से दोकर इसे पानी में भीगो दीछे। और सुभा उटकर भीगे हुए मुनक के बीच निकाल कर मुनक को अच्छी तरहा से चबा कर खा लीचे। इससे शरीर में खुन की मातर बढ़ती हैं और साथ ही एनिमिया की प्राबलम भी दूर हो जाएगी। दोस्तों मुनक के से चेहरे में आता है निखार। जी हाँ मुनक के में आयरन की मातरा अधिक होने के कारण ये खून में हीमो ग्लोबिंग के लेवल को बढ़ा देता है। जिससे कि आपका चेहरा ग्लो करने लगता है। इसलिए अगर आप भी अपने चेहरे का रंग निखाना चाहते हो तो मुनक का ज़रूर खाईए। मुनक का आप लगातार दो हफ्तों तक आजमाईए। आपको काफी फैदा होगा। बच्चे का विस्तर पर पिशाप करने का रोग दूर हो जाएगा। और हाँ दोस्तों जिन लोगों को अच्छी तरह से भूग नहीं लगती हो वो लोग भूग बढ़ाने के लिए मुनक का नमक काली मिर्च इन सभी समागरियों को हलका सा गर्म करके खाईए। इससे आपकी भूग बच्चाएगी। आंखों के लिए फाइदेमन है मुनक का। जी हाँ मुनक के में पाएजाने वाले एंटि आक्सिडेंट आपकी आंखों को फ्री राइडिकल से होने वाले नुपसान से बिचाती है। जी हाँ साथ ही आपके शरीर में ब्लड सर्किलिशन को सही कर आपकी आईस को जरूरी पोशन ब्रदान करने में मिदद करती है। जी हाँ इसे रोजाना खाने से आपको ग्लियूकोमा, रताउंदी यानिकी नाइट ब्लाइननेस, मोत्याविन आदी नहीं होता है। साथ ही इसके पोशक तत्व आपकी निगा यानिकी आउंखों की रोशनी को तेज करते हैं। इसलिए आपी मुनक्का जरूर खाईए। दोस्तों अगर आपको कप्स की समस्या है तो ऐसे मिया आप शाम के समय दस मुनक्का को एगलास दूद में उबाली छे, फिर रात को सुनी से पहले इसके बीच निकाल दी छे, और मुनक्का को खाली छे, उपर से गर्म दूद भी पीली छे, इससे आपको कप्स की प्रॉब आसिद्धी में काफी आरा मिल जाएगा, दोस्तों पेट दर्ट की समस्या होने पर दो से तीन मुनक्का में थोड़ी सी हीम को मिला कर खाईए, इससे आपके पेट का दर्ट कम हो जाएगा, वैसे फ्रेंड्स मुनक्का खाने से हमारे शरीर के कमजोरी दूर हो जाती है, और चकर आना बन हो जाती है, इसलिए अगर आपको चकर आ रहा हो तो ऐसे में आप चार से पांच मुनक्का को पानी में भीगो कर खा ली शे, इससे आपको काफी फैदा होगा, और हम फ्रेंड्स कुछ मुनक्के रात को पानी में भीगो दी शे, सुबा को इनके बीच निकाल क खुब चबा चबागर खाईए तिन हफ़तों तक इसका सीवन करने से खून साफ होता है और नक्सीर यानिकी नक्से खून महने की प्राबलम में भी आपको काफी आगा मिलता है इसलिए आप इस उपाई को ज़रूर प्राई कीछे इसके लावा फ्रेंड जिनका ब्लड प्रे नॉर्मल हो जाएगा दोस्तों मुनक्के में कैल्शियम भरपुर मात्रा में पाया जाता है जिस कारण मुनक्का खाने से आपकी हडिया मजबुत बनती है यह आपको गाटिया और स्ट्योपरासिस जैसी समस्क्याओं से बशने में आपकी सहयता करता है इसलिए हडियों से जुड़ी परेशानियों से बशने के लिए आपको मुनक्का जुरूर खाना चाहिए So friends, अब आपनी भी चालिया है मुनक्का खाने के फाइदे क्या है इसलिए आप भी मुनक्का खाईए और अपनी आपको healthy बनाएए If you like this video, give a thumbs up, comment us in the comment box and make sure to subscribe to daily health tips Friends, I will be back again with more new interesting topics Till then, take care, enjoy and keep watching our upcoming videos Thanks for watching, bye